हाय दोस्तों, मैं Manoj sir, समसमाय की क्रॉनिकल। तो देखिए दोस्तों, यहाँ है उत्तर प्रदेश करेंट। यहाँ पर दिया है कि अंतर्देशी मत्स्य पालन में उत्तर प्रदेश का प्रथम स्थान। तो देखिए, उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश ने अंतर्देशी मत्स्य पालन में संपूर्ण देश में पहला स्थान प्राप्त किया है। उत्तर प्रदेश को यह अवार्ड अहमदाबाद में 21 से 22 दिसंबर 2023 को हुई ग्लोबल फिशरीज कॉन्फ्रेंस इंडिया 2023 में प्रदान किया गया है। उल्लेखनीय है कि 21 नवंबर को विश्व मत्स्य पालन दिवस मनाया गया है। वर्ष 2022 में जहां उत्तर प्रदेश में मत्स्य उत्पादन 8.9 लाख मीट्रिक टन था, वही 2023 में 9.15 लाख मीट्रिक टन का उत्पादन किया गया। अगला देखिए, इसी तरह मत्स्य बीज उत्पादन 2022 में जहां सत्ताईस हज़ार एक सौ अट्ठाईस लाख मीट्रिक टन था, वह वर्ष 2023 में अब तक छत्तीस हज़ार एक सौ सत्तासी लाख मीट्रिक टन तक पहुंच चुका है। प्रदेश में प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के तहत वर्तमान में 21 परियोजनाएं चल रही थी। अगला देखिए, हलाल हलाल सर्टिफिकेशन वा, वाले उत्पाद के बिक्री पर रोक लगा है। उत्तर प्रदेश ने 18 नवंबर 2023 को हलाल सर्टिफिकेशन वाले उत्पादों को बनाने वाले उनके भंडार, वितरण और बिक्री पर रोक लगा दिया गया है। अगला देखिए, इसके अलावा चेन्नई की हलाला इंडिया, दिल्ली की जमीयत उलमा ए हिंद हलाल ट्रस्ट, मुंबई की हलाल काउंसिल ऑफ इंडिया पर एफआईआर भी दर्ज कराई गई है। एफआईआर के आरोप में लगाया गया है कि गलत तरीके से सर्टिफिकेट के जारी जारी करके अनुसूचित लाभ कमाया जा रहा है और समाज को बांटने की साजिश की जा रही है। साथ ही यह उत्पाद सिर्फ एक वर्ग विशेष के उत्पादकों को बढ़ावा देने के लिए है। हलाल सर्किट अरे सर्टिफिकेट की शुरुआत 1974 में से हुई थी। हलाल सर्टिफिकेट पहले आ, सिर्फ मांस से जुड़े उत्पादकों के लिए दिया जाता था। उन्नीस सौ तिरानवे हलाल सर्टिफिकेट अन्य प्रोडक्ट जैसे कॉस्मेटिक, साबुन, तेल आदि के लिए शुरू किया गया। अगला देखिए, अनपरा ई तापी परियोजना। उत्तर प्रदेश में बिजली की कमी को दूर करने के लिए उत्तर प्रदेश राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड ने 20 नवंबर 2023 को अनपरा ई तापी परियोजना को प्रस्ताव को मंजूरी दी है। राज्य सरकार ने सोनभद्र जिले को अनपरा 1600 मेगावाट की बिजली संयंत्र स्थापित करने की मंजूरी दी। अगला देखिए, इन इकाइयों के निर्माण पर लगभग अट्ठारह हज़ार छः सौ चौबीस करोड़ रुपए खर्च होने का अनुमान है। यह परियोजना यूपीआरआईयूएनएल में एनटीपीसी के संयुक्त उद्यम मेजा उत्पादन निगम लिमिटेड द्वारा स्थापित किया गया है। यूपी में सेफ सेफ सिटी परियोजना। उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य में लड़कियों और महिलाओं की सुरक्षा बनाने के लिए सुरक्षित शहर परियोजना शुरू की गई है। सेफ सिटी प्रोजेक्ट के जरिए सत्रह सत्रह नगर निगम के प्रवेश और निकास बिंदुओं के साथ साथ गौतम बुद्ध नगर में सरकारी, गैर सरकारी स्कूल, कॉलेजों, मदरसों, विश्वविद्यालय में सीसीटीवी के माध्यम से निगरानी सुनिश्चित करेगी। इस परियोजना के तहत उपद्रवियों के जमावड़े और छेड़छाड़ की घटनाओं को रोकने के लिए इन शहरों को शहरों में निजी कोचिंग संस्थानों पर कड़ी निगरानी रखी जा रही है। इसके अलावा सरकार ने निजी कोचिंग संस्थानों में लड़कियों की सुरक्षा के लिए दिशा निर्देश जारी किए हैं तथा देर शाम की कक्षाओं पर रोक लगा दी गई है। सेफ सिटी प्रोजेक्ट के तहत शुरुआती चरण में सरकार द्वारा राज्य के सत्रह निगमों और गौतम बुद्ध नगर की पच्चीस सौ स्कूलों को सीसीटीवी कैमरे में लगाने के लिए चिन्हित किया गया है। अगला देखिए, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा <clears throat> गायों की गणना कराने का निर्णय दिया गया है। उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य में गायों की सटीक संख्या का पता लगाने के लिए गायों में गणना कराने का निर्णय लिया गया है। सरकार ने राज्य भर में तीन श्रेणियों में गाय की गणना करने का आदेश दिया है, जिसमें पशुपालक के पास निरा निराश्रित पशुओं सड़कों पर छोड़ दी गई है। गाय और कान्हा उपवन की संख्या निर्धारित करना शामिल है। अगला देखिए, यह कदम राज्य में आवारा मवेशियों की अंतहीन समस्याओं के मद्देनजर उठाया गया है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने जियो टैगिंग लागू करने का भी आदेश दिया है। अगला देखिए, पहले चरण में इन गायों की निगरान गायों की गिनती की जाएगी। अगले चरण में गायों को उपयुक्त आवास प्रदान करने के लिए एक योजना तैयार करके इसे कार्यान्वित किया जाएगा। केंद्र सरकार द्वारा 2019 में आयोजित बीसवीं पशुधन गणना के बाद में मवेशियों की संख्या से संबंधित आंकड़े बदल गए हैं। अगली गणना 2024 में होनी थी। अगला देखिए, हर बच्चे के लिए हर अधिकार। उत्तर प्रदेश सरकार ने 18 से 25 नवंबर 2023 तक हर बच्चे के लिए अधिकार अभियान संचालित किया गया है। अभियान का विषय लैंगिक समानता, देखभाल व समर्थन पर केंद्रित है, जो परिवार, स्कूल, घरों, स्कूल, खेल, कैरियर, स्वास्थ्य देखभाल और बाल संरक्षण सुविधाओं के साथ साथ समुदाय और सार्वजनिक जीवन की जीवन में समान अवसर की वकालत करना है। इस अभियान का उद्देश्य छात्रों के लिए समान अवसर सुनिश्चित करना है और पावर एंजल बाल सांसद के नेतृत्व में अभियान सभी प्राथमिक, उच्च प्राथमिक कस्तूरबा गांधी विद्यालय में चलाया गया है। अगला देखिए, उत्तर प्रदेश में तीन विश्वविद्यालयों की स्थापना को मंजूरी मिली है। हाल ही में संपन्न उत्तर प्रदेश कैबिनेट की बैठक में राज्य के तीन जिलों में राज्य विश्वविद्यालय की स्थापना के लिए मंजूरी प्रदान की गई है। ये राज्य विश्वविद्यालय गोंडा, मिर्जापुर, मुरादाबाद जिले में स्थापित किए जाएंगे। इन जिलों में राज्य विश्वविद्यालय की स्थापना के लिए यूपी राज्य विश्वविद्यालय अधिनियम उन्नीस सौ तिहत्तर में संशोधन को मंजूरी दी गई है। गोंडा में मां पाटेश्वरी देवी राज्य विश्वविद्यालय की स्थापना की जाएगी। मिर्जापुर में मां विंध्यवासिनी राज्य विश्वविद्यालय स्थापित किए जाएंगे। मुरादाबाद में स्थापित होने वाला विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश राज्य विश्वविद्यालय के नाम से होगा। वर्तमान में उत्तर प्रदेश में चौंतीस राज्य विश्वविद्यालय हैं। अगला देखिए दोस्तों, केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह ने पुरी पुरी में पुरी ने 26 नवंबर 2023 को वाराणसी के हरिदास घाट पर शहर के दूसरे floating compressed natural CNG mobile refuelling station का उद्घाटन किया गया है। हमीरपुर में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन योजना के तहत तीन चार नवंबर 2023 को दो दिवसीय जिला स्तरीय मिलेट्स महोत्सव का आयोजन किया गया है। अगला देखिए, लखीमपुर खीरी में तीन नवंबर 2023 को नारी शक्ति बंधन अधिनियम की अंतर्गत नारी शक्ति बंधन सम्मेलन का आयोजन किया गया है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने तीन नवंबर 2023 को गोरखपुर में दो सौ दो सौ इकहत्तर करोड़ रुपए की 140 परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास किया गया है। केंद्रीय राज्य मंत्री निरंजन ज्योति ने चार नवंबर फतेहपुर में सहकारी गैस पाइपलाइन परियोजना का शुभारंभ किया।
Gas authority of India limited द्वारा सी एस आर निधि से मिर्जापुर जिले में मोबाइल मेडिकल वैन चलाई जाएगी। यह मोबाइल वैन सांसद स्वास्थ्य सेवा नाम से पूरे जनपद में निःशुल्क स्वास्थ्य जांच और उपचार की सुविधा उपलब्ध कराएगी। अगला देखिए, बाराबंकी जिले में विश्व प्रसिद्ध दे, देवा मेला तीस अक्टूबर से आठ नवंबर 2023 को आयोजित की जाएगी। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने 30 नवंबर 2023 को प्रयागराज में तीन हज़ार तीन सौ सत्तावन करोड़ रुपए लागत की 424 और मिर्जापुर में 202 करोड़ रुपए की 660 विकास परियोजना का लोकार्पण का शिलान्यास किया गया है। वाराणसी जनपद में हेल्थ डैश बोर्ड रैंकिंग में पूरे प्रदेश में पहला स्थान किया। जनपद में कुल 80 परसेंट स्कोर प्राप्त हुआ है। जौनपुर में सात से नौ दो हज़ार तेईस को तीन दिवसीय बदलापुर महोत्सव आयोजित किया गया। अगला देखिए, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अट्ठाईस अक्टूबर 2023 को औरैया छः सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए लागत में 145 विकास परियोजना का निर्माण और शिलान्यास किया है। बाराबंकी जिलों के महादेव मंदिर के पास भगहर झील के पर्यटक विभाग इको पर्यटक स्थल में विकसित किया गया है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने 28 अक्टूबर 2023 को कानपुर में 501 करोड़ की लागत में एक सौ बावन विकास परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास किया गया है। अगला देखिए दोस्तों, बिहार करंट अफेयर्स हमको पढ़ना नहीं है। अन्य राज्य देखिए, अब यहाँ से क्या है, अन्य राज्य देखिए झारखंड, झारखंड में क्या है, रांची में अबुआ वीर निर्देशम का किया गया है। इसके बाद देखिए जमशेदपुर में जमशेदपुर में झारखंड नेशनल फिल्म फेस्टिवल आयोजित किया गया है। उत्तराखंड श्रीनगर गढ़वाल बैकुंठ चतुर्वेदी मेला विकसित प्रदर्शन किया गया है। लखनऊ में उत्तराखंड महोत्सव का शुभारंभ किया गया। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने 31 अक्टूबर 2021 को लखनऊ में उत्तराखंड महोत्सव का शुभारंभ किया गया। यह यह दस दिवसीय महोत्सव उत्तराखंड महापरिषद द्वारा गोमती नदी के किनारे आयोजित किया गया था। उत्तराखंड महोत्सव का उद्देश्य प्रदेश की लोक विरासत को संरक्षण प्रदान करने के साथ आने वाली पीढ़ियों को लोक संस्कृति से परिचित कराना है। मध्य प्रदेश में देखिए, मध्य प्रदेश हाईकोर्ट में सात नए जज हुए हैं। अगला देखिए दोस्तों, प्रदेश का अड़सठवां स्थापना दिवस। तो देखिए मध्य प्रदेश ने एक नवंबर 2023 को अपना अड़सठवां अड़सठवां स्थापना दिवस मनाया है। मध्य प्रदेश का गठन एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को किया गया था। मध्य प्रदेश के गठन से पूर्व उस उठे मध्य प्रांत और बराबर के नाम से जाना जाता है। मध्य प्रदेश का गठन मध्य प्रांत मध्य प्रांत एवं बराबर विंध्यन क्षेत्र और भोपाल रियासत को मिलाकर बनाया गया है। राज्य के गठन से एक दिन पूर्व 31 अक्टूबर 1956 को मध्य प्रदेश के पहले राज्यपाल डॉक्टर पट्टभा सीतारमैया और पंडित रामशंकर शुक्ल ने मुख्यमंत्री पद पर शपथ ली। गठन के समय मध्य प्रदेश में तिरालीस जिले थे। अगला देखिए, भेड़घाट पर नर्मदा महोत्सव। मध्य प्रदेश के प्रसिद्ध पर्यटक स्थल भेड़ाघाट 27 से 28 अक्टूबर 2023 को द्विदिवसीय नर्मदा महोत्सव का आयोजन किया गया है। नर्मदा महोत्सव का आयोजन जबलपुर पर्यटन अरे पर, पुरातत्व पर्यटन संस्कृति परिषद द्वारा किया गया है। भेड़ाघाट रमणीय पर्यटक स्थल है और भारतीय पुरातत्व विभाग द्वारा संचालित चौंसठ योगिनी मंदिर इसके समीप स्थित है। धुआंधार जलप्रपात भेड़ाघाट भेड़ाघाट के निकट एक आकर्षक पर्यटक स्थल है। नर्मदा नदी दोनों तटों पर संगमरमर की सौ फुट तक ऊंची चट्टान चट्टानें भेड़ापाट की विशेषता है। अगला देखिए हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश में विद्या समीक्षा केंद्र। अगला देखिए, अगला देखिए पूर्वोत्तर नगरलैंड की नागालैंड की नगर पालिकाओं की महिलाओं में तैंतीस परसेंट सीटें आरक्षित की गई है। यहाँ पर है water smart kids Meghalaya school अभियान है। अगला देखिए दोस्तों, मेघालय के मुख्यमंत्री कॉनराड के संगमा ने 8 नवंबर 2023 को जल शक्ति मंत्रालय के जल जीवन मिशन के तहत एक महत्वपूर्ण पहला water smart kids Meghalaya school अभियान शुरू किया गया। अगला देखिए दक्षिण भारतीय राज्य कर्नाटक में डॉक्टर पुनीत राजकुमार हृदय ज्योति योजना शुरू की गई है। केरल में बहुभाषी माइक्रोसॉफ्ट शुरू करे, करेगा। अगला देखिए राष्ट्रीय फास्ट ट्रैक विशेष अदालत योजना 29 नवंबर 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 1 अप्रैल 2023 को 31 मार्च 2026 तक अवधि के लिए फास्ट ट्रैक विशेष विशेष अदालतों की केंद्र प्रायोजित योजना जारी करने की मंजूरी दी है। इसमें एक सौ पंचानवे दशमलव दो तीन करोड़ रुपए का वित्तीय परिव्यय शामिल होगा, जिसमें केंद्र का हिस्सा बारह सौ सात पॉइंट टू फोर करोड़ रुपए है। केंद्र के हिस्से का वित्त पोषण निर्भया निर्भया फंड से किया जाता है। फास्ट ट्रैक विशेष न्यायालयों के लिए केंद्र प्रायोजित 2 अक्टूबर 2019 को शुरू की गई थी। यह न्यायालय देश के दूर दराज क्षेत्र सहित पूरे देश में यौन अपराधों की असहाय पीड़ितों को संबद्ध न्याय प्रदर्शन करने के लिए राज्य केंद्र शासित प्रदेश की सरकारों का की प्रयासों का समर्थन करते हैं। फास्ट ट्रैक विशेष न्यायालयों की अंतिम फैसले दे, देने की दर नियति अदालतों की तुलना में बेहतर और न्यायालय अदालती प्रक्रिया तेज गति से पूरा करता है। असहाय पीड़ितों को त्वरित न्याय प्रदान करने के अलावा फास्ट ट्रैक अदालतों की यह व्यवस्था यौन अपराधियों के खिलाफ निवारक ढांचे को मजबूत करती है। अगला देखिए C E R T in R T I के दायरे में केंद्र सरकार ने भारतीय कंप्यूटर आपातकालीन प्रतिक्रिया द्वारा प्रतिक्रिया द्वारा प्रतिक्रिया दल को सूचना का अधिकार अधिनियम के दायरे से छूट दे दी गई है। इसके कार्मिक मंत्रालय द्वारा आरटीआई अधिनियम की धारा 24 में संशोधन किया गया है। इस प्रकार अब सीआरटी इन केंद्र सरकार द्वारा स्थापित आईबी आईबी रा ईडी और एनटीआरईओ ने जैसे 26 अन्य खुफिया खुफिया और सुरक्षा संगठनों की सूची में शामिल हो गया, जिन्हें आरटीआई के तहत छूट की गई है। अगला देखिए प्रसारण सेवा विधेयक 2023 मसौदा जारी किया गया है। पनडुब्बी रोधी वायरफेयर क्राफ्ट अमीनी जल वातावरण विदेशी विश्वविद्यालय के परिसर में स्थापित करने के संबंधित नियम। आईएनएस सुमेधा का नाम्बिया की सद्भावना की यात्रा की गई है। सरोग सरोगेसी से बनी मां का मातृत्व अवकाश की हकदार। अगला देखिए, देश में डॉक्टरों के लिए लागू होगा एक राष्ट्रीय एक पंजीयन। अगला देखिए दोस्तों, महिलाएं पानी के लिए महिलाएं पानी के लिए पानी आ, पानी महिलाओं के लिए अभियान है। अगला देखिए, आयुर्वेद फॉर वन हेल्थ अभियान है। तो इसमें देखिए दस नवंबर दो दस नवंबर 2023 को आठवें आठवें आयुर्वेदिक दिवस के अवसर पर Ayurvedic for one one health अभियान की वैश्विक सफलता का महापुर हरियाणा पंच पंचकुला में मनाया गया है। गलत सूचना और डीफेक की पहचान की परामर्श जारी की गई है। सात नवंबर 2023 को केंद्र सरकार ने गलत सूचनाओं और डीप फेक की पहचान करने के लिए महत्वपूर्ण सोशल मीडिया मध्यस्थों को एक परामर्श जारी किया है। अगला देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बने हैं सोमनाथ ट्रस्ट के अध्यक्ष। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को हाल ही में गुजरात स्थित सोमनाथ मंदिर से संबंधित सोमनाथ ट्रस्ट के अध्यक्ष पद पर फिर से पाँच वर्ष के लिए चुना गया था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को तीसरी बार सोमनाथ ट्रस्ट के बोर्ड ऑफ ट्रस्टी का अध्यक्ष चुना गया। अगला देखिए, एस एस चार सौ मिसाइल डिफेंस सिस्टम का नाम सुदर्शन है। तो भारतीय वायुसेना ने श्री कृष्ण शास्त्र सुदर्शन चक्र मिसाइल डिफेंस सिस्टम का नाम सुदर्शन है। भारतीय वायुसेना ने श्री कृष्ण के शस्त्र सुदर्शन चक्र के नाम पर रूस से मिले एयर डिफेंस मिसाइल सिस्टम 400 का नाम सुदर्शन रखा गया है। चीन की सीमा से लगे पूर्वोत्तर क्षेत्र में भारतीय सेना के साथ आयोजित आकाश पूर्वी अभ्यास में वायुसेना ने पहली बार एस चार सौ को शामिल किया गया। भारत और रूस के बीच फाइव स्क्वाड्रन एवं चार सौ एम एस मिसाइल के लिए पैंतीस हज़ार करोड़ रुपए का समझौता किया है। रूस अब तक भारत के तीन एस चार सौ मिसाइल डिफेंस सिस्टम की आपूर्ति कर चुका है, जबकि दो सिस्टम 2024 तक मिलने वाले हैं। तीन एस चार सौ देश की पूर्वी, पश्चिमी और उत्तरी सीमा पर तैनात किया जा चुका है। अगला देखिए, मिसाइल विध्वंसक पोत सूरत के क्रेस्ट अनावरण। गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल द्वारा 6 नवंबर 2023 को सूरत में भारतीय नौसेना के नवीनतम स्वदेशी मिसाइल विध्वंसक सो, सो अरे पोत सूरत के क्रेस्ट अनावरण किया गया है। किसी जहाज का क्रेट एक तरह का प्रतीक चिन्ह है। यह पहली बार है कि जब किसी युद्धपोत के प्रतीक चिन्ह का अनावरण उसी शहर में किया गया जिसके नाम पर नामकरण किया गया है। निर्माणाधीन युद्धपोत सूरत की क्रेस्ट में सूरत की हजीरा का प्रसिद्ध प्रकाश स्तंभ एशियाई शेर और लहरों का दर्शाया गया है। अगला देखिए, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह द्वारा इस पोत का जल वातावरण मुंबई में 17 मार्च 2022 को किया गया था। गुजरात के किसी भी शहर के नाम पर रखा जाने वाला पहला युद्धपोत है। निर्माणाधीन नवीनतम फ्रंटलाइन युद्धपोत परियोजनाओं के तहत अलीगढ़ पीढ़ी के चार स्टील गाइडेड मिसाइल विध्वंसक पोत का निर्माण किया गया। इसमें सूरत चौथा और आखिरी पोत है। यह युद्धपोत वर्तमान समय में Mazagon docks shipbuilders limited Mumbai में निर्माणाधीन है। अगला देखिए, अंतर्राष्ट्रीय क्रूज जहाज कोस्टा सेरेना को घरेलू नौकायान। केंद्रीय पत्तन पोत परिवहन और जल मार्ग मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने 3 नवंबर 2022 को मुंबई में पहली अंतर्राष्ट्रीय क्रूज लाइन कोस्टा सेरेना को घरेलू परिचालन का शुभारंभ किया गया है।
चुनाव प्रबंधन हेतु निर्वाचन आयोग की सॉफ्टवेयर प्रणाली। भारतीय निर्वाचन आयोग ने enabling communication on real time environment नामक प्लेटफॉर्म के माध्यम से संपूर्ण उम्मीदवार चुनाव प्रबंधन के लिए एक इन हाउस सॉफ्टवेयर डिजाइन किया गया। अगला देखिए, मेरा युवा भारत प्लेटफॉर्म शुभारंभ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 31 अक्टूबर 2023 को राष्ट्रीय एकता दिवस पर देश के युवाओं के लिए मेरा मेरा युवा भारत प्लेटफॉर्म का शुभारंभ किया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 11 अक्टूबर 2023 को मेरा युवा भारत नामक एक संस्थान की स्थापना की मंजूरी है। मेरा युवा भारत का प्राथमिक उद्देश्य इसे युवा विकास के लिए एक संपूर्ण सरकारी मंच बनाया है। राष्ट्रीय युवा नीति में युवा की परिभाषा के अनुरूप इसे 15 से 29 वर्ष की आयु की युवाओं के लिए केंद्रित किया गया है। इसके तहत विशेष रूप से किशोरों के लिए बनाए गए कार्यक्रम घटकों घटकों के मामलों में लाभार्थी की आयु सीमा 10 से 19 वर्ष होगी। यह युवाओं को उनकी आकांक्षाओं को साकार करने और सरकार के संपूर्ण दायरे में विकसित भारत के निर्माण के लिए एक समान पहुंच प्रदान करेगा। मेरा युवा भारत एक फिजिकल प्लेटफॉर्म है जिसमें भौतिक गतिविधियों के साथ ही डिजिटल रूप से जड़ने का अवसर भी शामिल है। एक प्रौद्योगिकी मंच द्वारा समर्थित मेरा युवा भारत मेरा मामलों के विभाग के युवा और आउटरीच प्रयासों को बढ़ाने में मदद करेगा। मेरा युवा भारत युवा नेतृत्व वाले विकास पर शहर का ध्यान केंद्रित करते हुए युवाओं को केवल निष्क्रिय प्राप्तकर्ता के रूप में रहने के स्थान पर विकास का सक्रिय संचालक बनाने में मदद करेगा। मेरी मेरी माटी मेरा देश अभियान। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 31 अक्टूबर 2023 को दिल्ली के कर्तव्य पथ पर मेरी माटी मेरा देश अमृत कलश यात्रा की आ, समापन कार्यक्रम में भाग लिया है। मेरी माटी मेरा देश अभियान के तहत युवा देश में छः लाख से अधिक गाँवों में आठ हजार अमृत कलशों में मिट्टी इकट्ठा करके दिल्ली लाए गए थे। इस कर्तव्य पथ के पास इकट्ठा किया गया था। इस अभियान का उद्देश्य देश की एकता को दर्शाना है। अभियान के दौरान ग्राम पंचायत, ग्राम सभाओं के स्तर पर अब तक दो दशमलव तीन तीन लाख ज़्यादा शिलालेखों की स्थापना की गई है। अभियान के तहत देश भर में दो दशमलव छः तीन लाख से ज़्यादा अमृत वाटिका का निर्माण किया गया है, जिसमें करीब 24 लाख पौधे लगाए गए हैं। यह अभियान उन सैनिकों को श्रद्धांजलि है जिन्होंने अपने कर्तव्य पथ पर सर्वोच्च बलिदान दिया है। साइलेंट कन्वर्सेशन जनजाति का कला प्रदर्शन। पर्यावरण वन जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण संकल्प फाउंडेशन द्वारा तीन पाँच नवंबर 2023 के बीच दिल्ली में एक कला प्रदर्शनी का आयोजन किया गया है। राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू इस प्रदर्शनी का उद्घाटन किया है। इस प्रदर्शनी का विषय silent convention France merges to the centre था। अगला देखिए, सोलहवां वित्त आयोग के संदर्भ की शर्तों की मंजूरी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल 29 नवंबर 2023 को सोलहवां वित्त आयोग के लिए संदर्भ को मंजूरी दी है और सोलहवां वित्त आयोग के लिए संदर्भ शर्तों को उचित समय पर अधिसूचित किया जाएगा। आयोग एक अप्रैल 2016 2026 से शुरू होने वाले पाँच साल की अवधि के लिए अपनी रिपोर्ट 31 अक्टूबर 2025 तक उपलब्ध कराएगा। सोलहवां वित्त आयोग संघ और राज्यों के बीच करों की शुद्ध आय के वितरण और ऐसी आय के संबंधित हिस्सेदारी के राज्यों के बीच आवंटन हेतु सुझाव प्रस्तुत करेगा। संविधान के अनुच्छेद 280 के अंतर्गत वित्त आयोग का प्रावधान किया गया है। अनुच्छेद 280 वन के अनुसार इस संविधान के प्रारंभ से दो वर्ष के भीतर तत्पश्चात प्रत्येक पाँच वर्ष की समाप्ति या ऐसे पूर्वोत्तर समय जिसे राष्ट्रपति आवश्यक समझता है, राष्ट्रपति आदेश द्वारा वित्त आयोग का गठन करेगा। यह आयोग राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किए जाने वाले एक अध्यक्ष और चार अन्य सदस्यों से मिलकर बनेगा। वित्त आयोग एक संवैधानिक अर्धन्यायिक सलाहकार निकाय है। पंद्रहवें वित्त आयोग का गठन भारत के राष्ट्रपति द्वारा संविधान के अनुच्छेद 280 के तहत 27 नवंबर 2017 को किया गया था। अगला देखिए, कला एवं संस्कृति, पारादीप में बोईता बंदना समारोह। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 27 नवंबर 2023 को पारादीप में पारादीप बंदरगाह प्राधिकरण द्वारा आयोजित बोईता बंदन समारोह में भाग लिया था। राज्य की समुद्री विरासत की गौरवशाली यात्रा का जश्न मनाने के लिए यह समारोह पूरे उड़ीसा में प्रतिवर्ष आयोजित किया गया है। राष्ट्रपति मुर्मू पारादीप बंदरगाह के निर्माण के बाद उसका दौरा करने वाली पहली राष्ट्रपति है। राष्ट्रपति ने पोर्ट टाउन के लिए एक नया जलाशय और जल उपचार संचार, अगली पीढ़ी के जहाज यातायात प्रबंधन और सूचना प्रणाली को आधारशिला रखी है। अगला देखिए, भारत के दो दो शहर यूनेस्को क्रिएटिव सिटीज नेटवर्क में शामिल किए गए हैं। इकतीस अक्टूबर 2023 को केरल के कोझिकोड तथा मध्य प्रदेश के ग्वालियर शहर में यूनेस्को के क्रिएटिव सिटीज नेटवर्क को शामिल किया गया है। इस सूची में ग्वालियर ने संगीत श्रेणी में जबकि कोची ने साहित्य श्रेणी में अपनी जगह बनाई। भारत के दो क्रिएटिव शहर सिटीज नेटवर्क में शामिल किए गए हैं जो पचपन शहर हैं। अगला देखिए, यूसीसीएन में शामिल भारत के अन्य शहर जयपुर, श्रीनगर, मुंबई, वाराणसी, चेन्नई, हैदराबाद। छऊ पूर्व महोत्सव जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने 15 नवंबर 2023 को छऊ लोक नृत्य और छऊ पर्व का उद्घाटन किया गया है। यह महोत्सव 15 से 17 नवंबर 2023 को श्रीनगर में आयोजित किया गया है। इस महोत्सव का उद्देश्य इस पारंपरिक नृत्य शैली के बारे में जागरूकता उत्पन्न किया है। छऊ एक प्रकार की नृत्य नाटिका है जो पश्चिम बंगाल में, झारखंड, उड़ीसा में अपने पारंपरिक रूप को देखने को मिलती है। यह महोत्सव संगीत नाटक अकादमी नई दिल्ली द्वारा आयोजित किया गया था। अगला देखिए दोस्तों, चीन और सऊदी अरब के लिए करेंसी स्वैच करेंसी स्वैच पर सहमति बनी है। अगला देखिए, सी बार्थने फल को जीआई टैग मिला है। अगला देखिए, डीसीए से लाइसेंस पाने वाले पहली ड्रोन कंपनी है और एडीबी द्वारा एडीबी द्वारा 6.5 मिलियन डॉलर का ऋण है और लीप अहेड का पहला शुभारंभ किया गया है। अगला देखिए दोस्तों, विश्व बैंक द्वारा श्रीलंका को वित्तीय सहायता दिया गया है। तो देखिए, विश्व बैंक ने श्रीलंका को वित्तीय संस्थान क्षेत्रों को मजबूत करने के लिए 10 नवंबर 2023 को 150 मिलियन अमेरिकी डॉलर की वित्तीय सहायता को मंजूरी दी है। यह राशि श्रीलंका की वित्तीय प्रणाली के विभिन्न पहलुओं को मजबूत करने में सहायक होगी। नकदी नग, नकदी संकट से जूझ रहे श्रीलंका पे कुल छियालीस दशमलव नौ अरब अमेरिकी डॉलर का विदेशी कर्ज है। वैश्विक धन ऋण देने वाले एजेंसियों द्वारा तीव्र और पर्याप्त रूप से गहन और बाह्य ऋण पुनर्गठन की आवश्यकता पर प्रकाश डाला गया है। बाह्य ऋण का प्रबंधन करने लेनदारों लेनदारों का विश्वास पुनः प्राप्त करने के लिए देश के प्रयास इसके आर्थिक सुधार के लिए महत्वपूर्ण है। अगला देखिए, फीस द्वारा भारत की 6.2 विकास दर का अनुमान लगाया गया है। वैश्विक रेटिंग एजेंसी फिच रेंज रेटिंग्स ने 6 नवंबर 2023 को जारी अपने अनुमान में भारत की आर्थिक वृद्धि दर का अनुमान बढ़ाकर 6.2 परसेंट कर दिया गया है। रेटिंग एजेंसी ने अनुमान 0.70 की वृद्धि की है। इससे पहले फिच रेटिंग ने भारत के विकास दर का अनुमान 5.5 रखा गया था। रेटिंग एजेंसी फिच ने भारत के मैक्सिको की रेटिंग को बड़े पैमाने पर अपग्रेड किया गया है। एजेंसी के अनुसार भारत की विकास दर पाँच दशमलव पाँच प्रतिशत से बढ़कर सिक्स पॉइंट टू फीसदी और मैक्सिको की एक दशमलव चार प्रतिशत से बढ़कर टू फीसदी कर दिया गया है। फिच ने कहा कि भारत में 2020 की में तेज गिरावट के बाद श्रम भागीदारी में तेजी सुधार होने के कारण विकास दर का अनुमान बढ़ाया गया। अगला देखिए, एस डी पी दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए सिक्स पॉइंट फोर की वृद्धि का अनुमान है। अगला देखिए, भारत और नीदरलैंड चिकित्सा उत्पादन विनिमय सहयोग। भारत और नीदरलैंड ने हाल ही में हेग चिकित्सा के उत्पाद में विनिमय पर सहयोग करने दोनों देशों के बीच दोनों देशों के चिकित्सा उत्पादों और स्वास्थ्य सेवाओं की गुणवत्ता बढ़ाने के लिए एक आशय पत्र पर हस्ताक्षर किया है। केंद्रीय रसायन उर्वरक मंत्री राज्य मंत्री भगवंत खुबा और नीदरलैंड के स्वास्थ्य कल्याण मंत्री, खेल मंत्री और अर्नस्ट कुइपर्स के बीच बैठक में इस आशय पर पत्र पर हस्ताक्षर किया गया है। छः से आठ नवंबर 2023 की तक हेग में आयोजित दूसरी वर्ल्ड लोकल प्रोडक्शन फोरम की बैठक में भाग लेने के लिए भारतीय प्रतिनिधिमंडल नीदरलैंड गया है। वर्ल्ड लोकेशन प्रोडक्शन फोरम विश्व स्वास्थ्य संगठन की पहल पर बनाया गया है, एक मंच है। डब्ल्यू एल एफ उद्देश्य दावा और स्वास्थ्य प्रौद्योगिकी सुलभ पहुंच सुनिश्चित करता है। हेग में आयोजित डब्ल्यू एल पी एफ की बैठक में न अरे नैदानिक उपायों के विकास और विनिर्माण में अनुभव, चुनौतियों और सफलताओं को साझा करने का एक महत्वपूर्ण अवसर प्रदान किया गया है। रक्षा परियोजनाओं में भारत का सौ परसेंट एफ डी I. Sweden की साब पहली विदेशी कंपनी बन गई है जिसने भारत की रक्षा परियोजनाओं को सौ परसेंट एफ डी I प्राप्त किए हैं। स्वीडन की कंपनी साब भारत में कंधे से दाग जाने वाले रॉकेट बनाएगी। विनिर्माण सुविधा हरियाणा में स्थापित होने की संभावना है। साब ने कॉल कॉस्टमैम फोर की सिस्टम की नवीनतम पीढ़ी के लिए एक नई कंपनी साब एफ एफ बी की उत्पादन किया गया है। पहली बार जब साब स्वीडन के बाहर कंधे से दा, दागे जाने वाले रॉकेट का निर्माण करेगा। वर्तमान में भारत क्षेत्र में स्वचालित मार्ग 74 परसेंट एफ डी I की अनुमति देगा। अगला देखिए, भारत ग्लोबल फोरम फोरम मध्य पूर्व में अफ्रीका 2023 है। 27 नवंबर 2023 को संयुक्त अरब अमीरात के दुबई में भारत ग्लोबल फोरम मध्य पूर्व अफ्रीका 2023 नामक कार्यक्रम का शुभारंभ किया गया है। अगला देखिए, अनसीलिंग एम्बिएशन विषय पर आयोजित इस कार्यक्रम में भारत मध्य पूर्व और अफ्रीका के बीच सहयोग के अवसरों का पता लगाने के लिए व्यापारिक नेताओं और नीति निर्माताओं के बीच बैठक हुई है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने वर्चुअल माध्यम से इस कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कॉप 28 से पहले जलवायु वित्त पोषण और प्रौद्योगिकी हस्तांतरण पर ठोस कार्रवाई की मांग की है। वित्त मंत्री ने जलवायु वित्त और प्रौद्योगिकी हस्तांतरण में प्रगति की कमी पर चिंता व्यक्त करते हुए कहा गया कि इस दिशा में कोई ठोस कदम नहीं उठाया जा सकता है। इस कार्यक्रम में संयुक्त अरब अमीरात की कृत्रिम बुद्धिमत्ता और उमल ओलोमा ने विश्व भर की अर्थव्यवस्थाओं, समाजों पर एमआई के परिवर्तन प्रभाव को रेखांकित किया गया है। क्रिस्टोफर लक्सन न्यूजीलैंड के नए प्रधानमंत्री बने हैं। इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये क्वेश्चन कई बार पूछा है कि क्रिस्टोफर लक्सन न्यूजीलैंड के नए प्रधानमंत्री हैं। अगला देखिए, नई दिल्ली में अफगानिस्तान दूतावास होगी स्थायी रूप से बंद। थाईलैंड में समलैंगिक विवाहिता की अनुमति दी गई है और पारंपरिक रूप से चिकित्सा परियोजना सहयोगात्मक संबंध है। अगला देखिए दोस्तों, डब्ल्यू ए एच क्षेत्रीय आयोग का तैंतीसवां सम्मेलन है। यहाँ पे क्या है, तैंतीसवां सम्मेलन है दोस्तों। अगला देखिए, इंडो पैसिफिक रीजनल डायलॉग 2023। फिर इसके बाद है एपिक सीईओ शिखर सम्मेलन 2023 है। अगला देखिए, भारत में ओपेक ऊर्जा की वार्ता की छठी उच्च स्तरीय बैठक है। फिर देखिए, चिली अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का 95वां सदस्य है। ऑस्ट्रेलिया भारत शिक्षा और कौशल परिषद की बैठक की गई है और ब्रिक्स वर्चुअल शिखर सम्मेलन किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय खनन और संसाधन सम्मेलन का आयोजन सिडनी में किया गया है। भारत और संयुक्त अरब अमीरात ने शिक्षा में समझौता किया है। अगला देखिए, सत्रहवां रणनीतिक ऊर्जा प्रौद्योगिकी योजना सम्मेलन किया गया है। और फिर इसके बाद देखिए, अमेरिका चीन शिखर सम्मेलन किया गया है दोस्तों। भारत ऑस्ट्रेलिया 2+2 वार्ता किया गया है भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच। आसियान भारत बाजार वर्ष मना रहा है। देखिए, 22 से 26 नवंबर 2023 कृषि किसान कल्याण मंत्रालय के सहयोग से आसियान भारतीय मिशन द्वारा इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता के प्रमुख शॉपिंग कोटा और कंसाब्लाका में माल में आसियान भारत बाजरा महोत्सव 2023 का आयोजन किया गया है। महोत्सव के हिस्से के रूप में मिलेट्स पे आधारित प्रदर्शनी आयोजित की गई है। प्रदर्शनी का उद्देश्य आसियान देश के बीच सहयोग को बढ़ावा देना और संस्कृति और पाक कला के क्षेत्र में उत्कृष्टता प्राप्त करना और स्वास्थ्य भविष्य के लिए टिकाऊ मिलेट्स प्रथाओं को बढ़ावा देना था। अगला देखिए, विज्ञान प्रौद्योगिकी। अमेरिका द्वारा विश्व की अमेरिका द्वारा विश्व की पहली चिकनगुनिया वैक्सीन को मंजूरी दी गई है। स्वदेश नेवल एंटी शिप मिसाइल का परीक्षण किया गया है। बैलिस्टिक मिसाइल प्रलय प्रलय का सफल परीक्षण किया गया है। स्पेस एक्स उनतीसवां मिशन लॉन्च किया गया है। रूस द्वारा बुलवा बुलवा बैलिस्टिक मिसाइल का परीक्षण किया गया है। अगला देखिए दोस्तों, पृथ्वी पृथ्वी के कोर में रहस्यमयी ई प्रोम ई प्रोम परत की खोज की गई है। ब्राजील के वैज्ञानिकों ने कैल्सिकोका कैल्सिकोका को टीका बनाया है। पृथ्वी की एयर ग्लो एयर ग्लो को आश्चर्यजनक तस्वीर है। अगला देखिए, लद्दाख में दुर्लभ लाल अरोरा लाल अरोरा देखा गया है। अरुणाचल प्रदेश में म्यूजियम फॉग म्यूजियम फॉग की एक नई प्रजाति की खोज की गई है। मिजोरम में छिपकली की नई प्रजाति की खोज की गई है। अगला देखिए, संयुक्त अरब अमीरात में विश्व का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र है। संयुक्त अरब अमीरात आगामी संयुक्त राष्ट्रीय जलवायु परिवर्तन सम्मेलन से पहले विश्व पहले विश्व कप के सबसे बड़े एकल साइट सौर ऊर्जा अल धफरा सौर solar photo photovoltaic independent power project का उद्घाटन किया है। Al Dhafra solar photovoltaic independent power project Abu Dhabi शहर से 35 किलोमीटर दूर स्थित है। यह परियोजना Abu Dhabi future energy company और उसके साझेदार Abu Dhabi national energy company EDF renewable और जिंको पावर द्वारा विकसित किया गया। लगभग दो लाख घरों को बिजली देने के लिए संयंत्र पर्याप्त बिजली पैदा करेगा। इस संयंत्र में सालाना 2.4 मिलियन टन कार्बन उत्सर्जन की संभावना है। यह परियोजना जीरो 2050 तक लक्ष्य के रूप में जो प्रति व्यक्ति आधार पर सौर ऊर्जा उत्पादन में इसके नेतृत्व को मजबूत अरे मजबूती करनी है। संयुक्त अरब अमीरात द्वारा 30 नवंबर से 12 नवंबर 2023 तक संयुक्त राष्ट्र जलवायु सम्मेलन की मेजबानी की जाएगी। अगला देखिए, ग्रीनलैंड में ध्रुवीय भालू की संख्या में गिरावट आई है। अगला देखिए, production gap report, production gap report है। देखिए, पेरू के आधे से अधिक ग्लेशियर नष्ट हो रहे हैं। ब्राजील में अभूतपूर्व गर्मी की लहर है। समुद्र के अंदर ज्वालामुखी विस्फोट के बाद एक नया द्वीप बना है। ज्वालामुखी विस्फोट के चलते आइसलैंड में आपातकालीन है। अगला देखिए, ऊर्जा दक्ष पाक कला कार्यक्रम, ऊर्जा कुशल पंखा कार्यक्रम है। अगला देखिए दोस्तों, एशिया 2024 एशिया प्रांत मानव रिपोर्ट रिपोर्ट दिया गया है। 6 नवंबर 2023 को संयुक्त राष्ट्र विकास यूएनडीपी द्वारा 2024 एशिया प्रांत मानव विकास रिपोर्ट जारी की गई है। रिपोर्ट में भारत के संदर्भ में दीर्घकालीन प्रगति का अनुमान व्यक्त किया गया है। भारत उच्च आय और धन की असमानता वाले शीर्ष देशों में शामिल है, लेकिन 2015, 16, 2019 के बीच यहाँ की बहुआयामी गरीबी में रहने वाली आबादी का 25 परसेंट से गिराकर 15 परसेंट रखा गया है। भारत में 2000 से 2022 के बीच प्रति व्यक्ति आय 442 डॉलर से बढ़ाकर 2389 डॉलर हो गई है, जबकि 2004 में 2019 के बीच में गरीबी दर कितना है? 2.15 डॉलर की अंतर्राष्ट्रीय गरीबी माप का आधार 40 परसेंट से गिरकर 10 परसेंट हो गया है। रिपोर्ट के अनुसार गरीबों की संख्या उन राज्यों से अधिक है जहां देश की 45 प्रतिशत आबादी रहती है। महिलाएं श्रम का केवल 23 प्रतिशत तेजी से विकास के बीच आय वितरण असमानता बढ़ी है। भारत वैश्विक मध्यम मध्यम की वृद्धि में महत्वपूर्ण योगदान दे रहा है। बुनियादी पशुपालन सांख्यिकी 2023 केंद्रीय मत्स्य पालन पशुपालन डेयरी मंत्रालय पुरुषोत्तम रूपाला ने 26 नवंबर 2023 को गुवाहाटी में बुनियादी पशुपालन सांख्यिकी 2023 नामक रिपोर्ट जारी की गई। इसके तहत प्रदान किए गए आंकड़े पशु एकीकृत नमूना सर्वेक्षण पर आधारित है। अगला देखिए, हुरुन इंडो परोपकारी सूची 2023 में शिव नाडर शीर्ष पे है। शिव नाडर कौन है? शिव नाडर है। दक्षिण एशियाई में तीन सौ सैंतालीस मिलियन बच्चे जल संकट से ग्रस्त हैं दोस्तों। अगला देखिए, क्यूएस रिपोर्ट में क्यूएस रिपोर्ट रैंकिंग 2024 में देखिए, 8 नवंबर 2023 को क्यू क्यू क्यूरेल साइंस द्वारा एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग जारी की गई। सूची में भारत के 148 विश्वविद्यालय में शामिल किए गए, चीन की 133, जापान के 96 हैं। क्यूएस एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2024 में 25 देश आठ सौ छप्पन स्थानों को प्रदर्शित किया गया है। आईआईटी क्यूएस यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2024 भारत का शीर्ष स्थान है। इसमें एशिया का चालीसवां स्थान प्राप्त किया गया है। आईआईटी दिल्ली, भारतीय विज्ञान संस्थान Bengaluru, IIT Kharagpur, IIT Kanpur, IIT Madras, Delhi विश्वविद्यालय के सौ विश्वविद्यालय में सिर्फ सौ शामिल है। दो हज़ार चौदह दो हज़ार चौदह में क्यूएस यूनिवर्सिटी रैंकिंग में सोलह भारतीय संस्थान शामिल हैं। यह संख्या इस बार बढ़कर एक सौ अड़तालीस हो गई है। क्यूरेल साइंस दुनिया भर के विश्वविद्यालयों और तकनीकी संस्थाओं की रैंकिंग में जारी करने वाला संस्था है। पेकिंग यूनिवर्सिटी क्या है? चीन है। और हांगकांग यूनिवर्सिटी क्या है? हांगकांग है। नेशनल यूनिवर्सिटी क्या है? सिंगापुर है। न्यांग टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी क्या है? सिंगापुर है। सिंगा यूनिवर्सिटी क्या है? चीन है। अगला देखिए, वैश्विक टीबी रिपोर्ट 2023, 7 नवंबर 2023 को विश्व संगठन ने वैश्विक टीबी रिपोर्ट जारी किया है। रिपोर्ट के अनुसार 2022 में वैश्विक स्तर पर 75 लाख लोगों ने टीबी की बीमारी की पुष्टि की है। यह उन्नीस सौ पंचानवे उन्नीस सौ पंचानवे विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा वैश्विक टीबी निगरानी शुरू किए जाने के बाद से सर्वाधिक है। वर्ष 2022 में विश्व की सबसे अधिक टीबी के मामले में भारत है, जो बोझ की 27 प्रतिशत है। वर्ष 2020-2021 टीबी के नए मामले का पता लग पता चलने पर वैश्विक गिरावट आई थी, जिसमें 60 प्रतिशत से अधिक गिरावट भारत, इंडोनेशिया भारत, इंडोनेशिया, फिलीपीन फिलीपीन की दर्ज की गई है। वर्ष 2022 में विश्व भर में एक करोड़ छः लाख लोग टन टीबी से बीमार हुए हैं, जबकि 2021 में यह संख्या एक करोड़ तीन लाख थी। टीबी संबंधी कारणों से होने वाले मौतों की कुल संख्या वर्ष 2022 में तेरह लाख थी, जो कि 2021 में चौदह लाख से कम थी। टीबी एक संक्रामक रोग है जो मुख्यतः फेफड़ों से को प्रभावित करता है और यह एक प्रकार के बैक्टीरिया की वजह से होता है। वैश्विक वैश्विक समावेशिता सूचकांक भारत एक सौ सत्रहवें स्थान पे है। ठीक है, अगला देखिए, वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक 2023 है। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी द्वारा विश्व आउटलुक 2023 जारी किया गया है। और उत्सर्जन अंतराल संयुक्त राष्ट्र कार्यक्रम यूएनईपी ने हाल ही में चौदहवीं उत्सर्जन अंतराली रिपोर्ट में 2023 जारी किया गया है। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा दोस्तों, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, धन्यवाद।